Hello everyone, welcome to my channel. मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ एक न्यू रेसिपी, Kacche Kele ka Kofta। ये सब हम लोग घर में बहुत ही आसानी तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने छः कच्चे केले को और एक आलू को उबाल लिया है। उबाल लेने के बाद पहले मैं पूरे केले को अच्छे से छील लूँगी। अब इन सबको मैं मैश करूँगी। जो उबले हुए आलू थे उसको भी मैं मैश कर लूँगी। ये मैंने मैश कर लिया है। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची दूँगी, एक बारीक कटी हुई प्याज, जीरा पाउडर, नमक, लाल मिर्च का पाउडर, हल्दी पाउडर और आधा कप बेसन देके अच्छे से मिक्स कर लूँगी। सारे मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार लेंगे। अब हथेली में हल्का सा तेल लगाकर हम इसको ऐसे गोला बनाएंगे। गोला देख के अच्छे से हम इसको राउंड शेप में बना लेंगे। ऐसे हम बाकी पूरे सबको बना लेंगे। हमने सारे कोफ्ते को बना लिया है। अब एक कढ़ाई में तेल गरम होने देंगे। तेल गरम हुआ है चेक करने के लिए हम एक पिक को रखेंगे। अगर ऐसे बबल्स आने लगे इसका मतलब हमारा तेल गरम हो चुका है। इसमें हम अपने कोफ्ते को फ्राई कर लेंगे। दोनों साइड हम अच्छे से हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए इस कलर का होना चाहिए। अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसको हम प्लेट में रख देंगे। बाकियों को हम ऐसे बना लेंगे। अब एक कढ़ाई को गर्म होने देंगे। गर्म होते ही इसमें हम दो चम्मच तेल देंगे, एक चम्मच घी देख के अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें हम जीरा, लौंग, दालचीनी और तेज़पत्ता देके हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब हम एक कप टमाटर और प्याज का पेस्ट देंगे। देख के अच्छे से इसको हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ मैंने एक और एक, एक टमाटर और एक प्याज लिया है।
जब अच्छे से भून जाए तब मैं यहाँ पे दो चम्मच Ginger Garlic Paste दूंगी। देख के अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हम तब तक भूनेंगे जब तक मसालों की स्मेल ना चली जाए। जब मसाले से तेल निकलने लगे उसके बाद हम हल्दी पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर देके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होता है, हमारी सब्ज़ी का रंग और भी गहरा रंग का आता है। अब हम नमक देंगे स्वाद अनुसार। देख के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैंने एक कप पानी दिया है। पानी को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इसमें उबाला नहीं देंगे। ये देखिए जैसे उबलने लगे। इसमें अब हम फ्राई किए हुए केले के कोफ्ते को हम दे देंगे। देखिए हम इनको दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। अब हम बारीक कटी हुई धनिया पत्ता देंगे। कुछ देर बाद हम हल्के हाथों से इन केले के कोफ्ते को पलट देंगे। सो बन के तैयार है Kacche Kele ka Kofta। इसको मैं प्लेट में सर्व कर दूंगी। अब अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब कीजिए।